दीप देखिए चार सौ तीन सौ चौंतीस रुपये की इशू प्राइस है ऊपरी बैंड पर चौंसठ गुना इशू भरा था और क्यूआईबी कैटेगरी में एक सौ छत्तीस गुना था, रिटेल बीस गुना के आसपास, एच एन आई इकहत्तर गुना के आसपास। तो रेस्पॉन्स तो बढ़िया मिला है और वैसे तो पूरा का पूरा ऑफर फॉर सेल ही था छह सौ करोड़ का। प्रमोटर्स अच्छे हैं, फाइनेंशियल ग्रोथ बढ़िया रही है पिछले साल की, कैश फ्लो पॉजिटिव है, एसेट लाइट बिजनेस मॉडल है, प्रीमियम बिजनेस सुधरेगा तो मार्जिन वार्जिन, प्रीमियम बिजनेस पे फोकस है, मार्जिन सुधरेंगे, ग्रोथ की अच्छी संभावना है। बेसिकली ये कार रेंटल्स, कार रेंट पर देने का कारोबार, जनरली व्हीकल्स देने का कंपनी करती है कारोबार। पूरा पैसा ऑफर फॉर सेल है तो कंपनी के पास कोई पैसा नहीं जा रहा है और थोड़ा सा कंपटीशन ज़्यादा है अनऑर्गेनाइज सेक्टर से और सिर्फ पिछला साल ही फाइनेंशियल ग्रोथ के लिहाज से मजबूत रहा है। पिछले दो, उसके पहले के दो साल चाहे वो कोविड की वजह से माने, लेकिन थोड़ा सा ये रहा है। थोड़ा हमें लगा कि वैल्यूएशन के लिहाज से रीजनेबली वैल्यूड है, तो आगे का आउटलुक क्या देता है मैनेजमेंट वो बड़ा इंपॉर्टेंट होगा। तो हमने सिर्फ लिस्टिंग गेन के लिए पैसा लगाने की राय दी थी और हमारा अनुमान यह है कि स्टॉक लिस्ट होगा 415 से 435 रुपए की रेंज में। या ECOS Mobility, जी हाँ, इसकी हो चुकी है लिस्टिंग। आज का आईपीओ सत्रह परसेंट तीन सौ नब्बे, हम्म, थोड़ा मेरी उम्मीद से कम लिस्ट हुआ है। हाँ, मैंने सोचना था कि 400 के ऊपर तो लिस्ट हो जाना चाहिए, लेकिन चलिए नंदलेस 390 के आसपास लिस्ट होता दिखा है। सोलह सत्रह परसेंट मार्केट के मूड माहौल का सब थोड़ा सा लगता है पड़ता हुआ दिख रहा है। तो एक काम करें, जिन लोगों को अलॉटमेंट लगे हैं वो 375 के आसपास अपना स्टॉप लॉस रख लें, ताकि आप अपने तीन सौ चौंतीस रुपए की जो इशू प्राइस है उसके ऊपर आप अपने गेंस प्रोटेक्ट कर सकें। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स अपना स्टॉप लॉस रिवाइज करके 375 पर ले आए, लिख दीजिए स्टॉप लॉस अब 375 पे रख दीजिएगा। ये आपके लिए है बढ़िया संकेत। सत्तानवे रुपए के दाम पर लिस्ट होता हुआ दिख रहा है। अब 380 का लो बनाया है इस वक्त, तीन सौ सत्तानवे पर ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। सत्रह अठारह परसेंट का गेन आता हुआ दिख रहा है तीन सौ चौंतीस रुपए की इशू प्राइस के सामने। हमने तीन सौ पचहत्तर रुपए का स्टॉप लॉस लगाने की राय दी है शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स के लिए और बाकी आप अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करते चले, अगर स्टॉक ऊपर जाए तो आप अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करते चले। तो यह है आज की दमदार लिस्टिंग।